रोज ही दो चाय और
हेलो दोस्तों, आज हम सुनने वाले हैं कहानी जो कि ली गई है आपकी एनसीईआरटी की कक्षा तीसरी की पुस्तक आसपास से। क्या आप जानते हैं वो कहानी किसकी है? वो कहानी है दो पक्षियों की। एक तो हमारी ये चिड़िया फुदगुदी, गुदगुदी नहीं फुदगुदी, और दूसरा है हमारा ये कौआ जिसका नाम है भन्नाते। फुदगुदी और भन्नाते जो होते हैं वो होते हैं आपस में बहुत ही गहरे दोस्त, एकदम बेस्ट फ्रेंड्स। और एक दिन दोनों दोस्तों में होता है एक वादा। कैसा वादा, आइए देखते हैं। जो फुदगुदी होती है वो बोलती है, भन्नाते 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 भन्नाते, हम एक वादा करते हैं, आज के बाद जब भी अगर मेरा अंडा पहले आया तो तुम उसे खा लेना, और अगर तुम्हारा अंडा पहले आया तो मैं उसे खा लूँगा। भन्नाते बोलता है, ठीक है फुदगुदी। तो दोनों में ये हो जाती है डील कि जिसका अंडा पहले आया दूसरा दोस्त उसके अंडे को क्या करेगा, खा जाएगा। तो ऐसे ही दिन बीतते जाते हैं, लेकिन एक दिन फुदगुदी जो है हमारी, उसने दे दिया अंडा। तो फुदगुदी का अंडा आ गया दुनिया में सबसे पहले। और भन्नाते ने कहा, अब मैं खाऊंगा तुम्हारा अंडा। फुदगुदी फुदगुदी मुझे अपना अंडा दे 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 दे। तो फुदगुदी ने कहा, वो थोड़ा डर गई और उसने कहा, ठीक है तुम खा लेना, लेकिन पहले जाओ और नदी में पानी से अपनी चोंच धोकर आओ। फिर भन्नाते ने कहा, ठीक है मैं जाता हूँ, पानी लेकर आऊँगा, चोंच धोकर आऊँगा, अंडा फिर मैं खाऊंगा, अंडा फिर मैं खाऊंगा। तो भन्नाते गया उड़कर कहाँ? भन्नाते गया उड़कर नदी के पास। क्यों गया नदी के पास? क्योंकि नदी से ही तो पानी लेगा ना। उसने नदी से कहा, नदी नदी मुझे पानी दे दे, पानी दे दे। नदी ने कहा, ऐसे कैसे दे दूं? हम्म, पहले जाओ और जाकर कुल्हड़ लेकर आओ, उसी में तो पानी दूंगी ना। जब नदी ने उसे बोला कि जाओ कुल्हड़ लेकर आओ, तो भन्नाते कहाँ गया? तो भन्नाते गया उड़ता हुआ और कहता हुआ, कुल्हड़ लेकर आऊँगा, पानी भरकर आऊँगा, चोंच में धो आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा। और ये कहता हुआ वो पहुँच गया कुल्हड़ लेने कुम्हार के पास और उसे जाकर बोला, कुम्हार कुम्हार, मुझे कुल्हड़ दे दे, मुझे कुल्हड़ दे दे। कुम्हार बोला, ऐसे कैसे दे दूँ? पहले जाओ, जाकर मिट्टी की खदान से मिट्टी लेकर आओ, फिर मैं तुम्हारे लिए बनाऊँगा कुल्हड़। तो फिर अब जो हमारा भन्नाते था वो उड़ता हुआ और कहता हुआ गया, क्या मिट्टी लेकर आऊँगा, कुल्हड़ में बनवाऊँगा, पानी में भर लाऊँगा, चोच धोकर आऊँगा और फिर अंडा खाऊँगा, फिर अंडा खाऊँगा। और ये कहता हुआ वो पहुँच गया मिट्टी की खदान के पास मिट्टी लेने और कहा, मिट्टी की खदान मुझे मिट्टी दे दे, मिट्टी दे दे। मिट्टी की खदान बोली, ऐसे कैसे दे दूँ? पहले जाओ खुरपी लेकर आओ, तभी तो उससे खोद कर मैं तुम्हें मिट्टी दूँगी। तो हमारा भन्नाते उड़ता हुआ और कहता हुआ क्या गया, खुरपी लेकर आऊँगा, मिट्टी में खुदवाऊँगा, कुल्हड़ में बनवाऊँगा, पानी में भर लाऊँगा, चोंच धोकर आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा। और ये कहता हुआ वो पहुँच गया लोहार के पास खुरपी लेने। और वो वहाँ गया और उससे बोला, लोहार लोहार मुझे खुरपी दे दे, खुरपी दे दे। और लोहार ने भन्नाते को दे दी क्या? लोहार ने भन्नाते को दे दी खुरपी। वो खुरपी लेकर भन्नाते कहाँ गया? वो गया वो खुरपी लेकर मिट्टी के खदान के पास और उस खुरपी से मिट्टी की खदान ने खोदी मिट्टी और भन्नाते को दे दी। मिट्टी लेकर अब कहाँ गया हमारा भन्नाते? मिट्टी लेकर भन्नाते पहुँचा हमारे कुम्हार के पास और उसे मिट्टी दे दी। मिट्टी तो उसने ले ली और उस मिट्टी से कुम्हार ने उसके लिए बनाया ये कुल्हड़ और वो कुल्हड़ उसे दे दिया और वो कुल्हड़ लेकर पहुँचा नदी के पास और कुल्हड़ में भर लिया पानी। पानी भरकर उसने अपनी चोंच को धो लिया। तो भन्नाते ने क्या करा? भन्नाते ने क्या करा? भन्नाते ने अपनी चोंच को पानी से कुल्हड़ में पानी भरकर धो लिया और वो उड़ने को तैयार गाता हुआ चोंच धोकर आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा, चोंच धोकर आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा। पर इस बीच क्या आप जानते हैं भन्नाते के पीछे वहाँ क्या चल रहा है जहाँ है फुदगुदी और उसका अंडा? वहाँ तो कुछ अलग ही चल रहा है। जो हमारी फुदगुदी थी ना, उसका जो अंडा था, जितनी देर में भन्नाते ने चोंच धोकर आया, उतनी देर में तो अंडा टूट गया और उसमें से निकली छोटी सी फुदगुदी और फिर आया फुदगुदी को सांस में सांस, क्योंकि अब वो दोनों मिलकर उड़ सकते थे और बच सकते थे भन्नाते से। तो दोनों मिलकर उड़ गए और जब भन्नाते वहाँ पहुँचा तो उसे तो कोई नहीं मिला। तो ये थी हमारी कहानी दो दोस्तों की और दो पक्षियों की। क्या आप भी ऐसे पक्षियों को जानते हैं जो एक दूसरे के अंडे खाते हैं? आइए अब थोड़ा सा पीछे चलते हैं कहानी में। कहानी में आखिर जो हमारा भन्नाते था, यानी कि ये भन्नाते, इसको कुल्हड़ की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि उसे पड़ी ज़रूरत कुल्हड़ की, क्योंकि उसे धोनी थी अपनी चोंच। तो चोंच धोने के लिए जो उसे पानी चाहिए था, वो उसे किसमें भरना था? वो उसे भरना था कुल्हड़ में, इसलिए उसको ज़रूरत पड़ी कुल्हड़ की। क्या इसी तरीके से आपको भी ज़रूरत पड़ती है बर्तनों की किसी ना किसी काम के लिए? जैसे कि जब आपको पानी पीना होता है तो क्या आप पानी जो है वो किसी बर्तन में लेते हैं, जैसे ग्लास में? हम्म तो इसी तरीके से हमारे भन्नाते को भी ज़रूरत पड़ी एक बर्तन, एक कुल्हड़ की, ताकि वो अपनी चोंच धो सके, उसमें पानी भरकर, कुल्हड़ में पानी भरकर। अब हम देखते हैं कि कुल्हड़ बनाने के लिए जो हमारा कुम्हार था उसको, सॉरी, कुल्हड़ बनाने के लिए जो हमारा ये भन्नाते था उसको किन किन लोगों की ज़रूरत पड़ी? उसको दो लोगों की ज़रूरत पड़ी, एक तो लोहार की और एक कुम्हार की। एक बनाता है हमारी खुरपी और दूसरा बनाता है कुल्हड़। पर खुरपी की ज़रूरत तो हमें पड़ी थी मिट्टी खोदने के लिए, मतलब भन्नाते को पड़ी थी मिट्टी खोदने के लिए। पर जब मिट्टी पहुंच गई थी हमारे कुम्हार के पास तो उसे और क्या चाहिए था कुल्हड़ बनाने के लिए? कुल्हड़ बनाने के लिए एक तो बस उसे मिट्टी चाहिए थी, जो कि मिट्टी की खदान से मिल गई थी, तो उसे चाहिए थी मिट्टी। और दूसरी चीज़ जो उसे चाहिए थी वो है ये चाक। इस चाक को इस पहिए पर जब हम मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, गोल गोल ये पहिया घूमता है और इस पर बनते हैं मिट्टी के बर्तन, कुल्हड़ भी इसी पे बना। तो मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए कुम्हार को पड़ी किन दो चीज़ों की ज़रूरत? एक तो मिट्टी की और दूसरा इस चाक की। तो क्या आपने कभी इस तरीके से मिट्टी के बर्तन बनते हुए देखे हैं कहीं पर, किसी कुम्हार को बनाते हुए, या फिर शायद आपको आते हों?
हम्म तो दो चीज़ों से बना हमारा कुल्हड़, एक तो मिट्टी और एक इस चाक से।
तो मिट्टी के बर्तन यानी यूटेंसिल्स बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ी मिट्टी यानी क्ले की, चाक यानी इस पहिए की, व्हील की, और इसके अलावा चाहिए होती है एक और चीज़, वो है पानी, ताकि मिट्टी में पानी मिलाकर उसे गाढ़ा या पतला किया जा सके। तो इन तीनों की मदद से जो हमारा कुम्हार यानी पॉटर है वो बनाता है हमारे मिट्टी के बर्तन।
क्या आपके घर में भी है मिट्टी के कोई बर्तन? मेरे घर में है ना। एक तो हमारे घर में है सुराही मिट्टी की, जिसमें हम गर्मियों में पानी भर कर रखते हैं, क्योंकि उसमें पानी ठंडा रहता है। इसके अलावा हमारे घर में है एक छोटी सी मिट्टी की कुंडी, जिसमें हम पक्षियों के लिए पानी भर कर रखते हैं। और जितने भी गमले हैं ना हमारे घर, वो भी तो मिट्टी के हैं। आप भी ज़रूर देखना कि आपके आसपास मिट्टी के कौन से बर्तन हैं और आप उनका इस्तेमाल किस तरीके से करते हैं। और अगर आप देख पाओ तो ये भी ज़रूर देखना कि आखिर मिट्टी के बर्तन बनते कैसे हैं।